Hello Surya tourism tips family, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि साथियों आप लोग सभी स्वस्थ हैं, कुशल मंगल हैं और अपनी फैमिली के साथ हैप्पी हैं। साथियों आप लोग हमेशा स्वस्थ रहें, कुशल मंगल रहें और अपनी फैमिली के साथ हैप्पी रहें। साथियों बात करेंगे आज El Salvador के बारे में। El Salvador के लिए आज मैं एक नया रूट लेके आया हूं जिसके अंदर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही साथ आपकी ट्रेवल हिस्ट्री क्रिएट हो जाएगी और आपको El Salvador तक एंट्री में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। वीडियो आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके और जो आप अपना कीमती टाइम दे रहे हैं उसका प्रॉपर सदुपयोग कर सकें। साथ ही साथ साथियों चैनल सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। अब बात करते हैं साथियों El Salvador की। El Salvador की मैंने कंटिन्यूसली अभी वीडियो आ रहे हैं, लोग क्वेरी भी आ रही हैं, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आ रही है कि रूट ये यार टर्की ने बंद कर दिया, ये बंद हो गया, वहाँ से एंट्री नहीं मिल रही। लेकिन आज जो है Surya tourism tips फैमिली एक शानदार रूट लेके आई है जिसके अंदर आपको तीन बेनिफिट होने वाले हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट होने वाला है कि आपकी ट्रेवल हिस्ट्री क्रिएट हो जाएगी, आपको इमिग्रेशन में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी और सबसे अच्छी बात बेस्ट रेट, बेस्ट रेट। अब बात करते हैं कि सबसे पहले कि ये रूट है क्या और इसके अंदर वीज़ा का क्या सीन रहेगा, इन सब के बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम इंडिया से ट्रेवल करेंगे थाईलैंड के लिए। थाईलैंड का वीज़ा ऑन अराइवल है इंडियन पासपोर्ट होल्डर के लिए, तो वीज़ा की जरूरत नहीं है। थाईलैंड में स्टे के बाद जो है, थाईलैंड में जो स्टे होगी वो टू से थ्री डेज की स्टे होगी। उसके बाद जो है अगली नेक्स्ट कंट्री होगी वो होगी वियतनाम। वियतनाम आपकी वही दो तीन दिन के लिए स्टे होगी। वीज़ा ऑन अराइवल है, वीज़ा हम निकलवा के देंगे। आ, वहाँ से एक इनविटेशन लेटर चाहिए होता है, वो भी हम मंगवा के देंगे। तो आपका वियतनाम होगा। वियतनाम के बाद जो है आपका नेक्स्ट जो होगा वो होगा सऊदी अरबिया। सऊदी अरबिया में जाने के बाद आपकी वीज़ा है वो ई वीज़ा निकलता है, वो भी हम लगवा के देंगे। सऊदी अरब की स्टे के बाद जो होगा ओमान होगा। ओमान में भी आपकी वही टू थ्री डेज की स्टे होगी। उसके बाद जो है अफ्रीका महाद्वीप की एक कंट्री है मेडागास्कर। मेडागास्कर का वीज़ा ऑन अराइवल है, इंडियन पासपोर्ट होल्डर के लिए वीज़ा की जरूरत नहीं है। वहां आप जाओगे। मेडागास्कर से जो है आप जाओगे साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका का वीज़ा निकलता है, ई वीज़ा वो इजीली मिल जाता है। उसके बाद घाना, घाना जब आप जाओगे तो उसके बाद दो ऑप्शन है, वो आप लोगों पे डिपेंड है। सूरीनाम भी आप जा सकते हो और घाना से आप जो है डायरेक्ट जो है El Salvador भी जा सकते हो। तो फाइनली जो ये रूट है, इस रूट ये रूट ना तो कभी कोई बंद होने वाला सीन है, ना ही इस रूट पे कभी कोई प्रॉब्लम आने वाली है।
साथ ही साथ आपका जो है ये आठ कंट्रीज का जो है ट्रेवल बन जाता है। तो आप एज ए जेन्युइन ट्रेवलर आप वहाँ पे बोल सकते हो कि हाँ मैं एक जेन्युइन ट्रेवलर हूँ। और आप एशिया, अफ्रीका और साउथ अमेरिका मतलब तीन कॉन्टिनेंटल में आप स्टे करते जा रहे हो तो डेफिनेटली आप एज ए ट्रेवलर ही वहाँ जा रहे हो। तो बाकी आगे आपको जैसे तरीके से जाना है वो एक अलग लुकआउट है, लेकिन सबसे बड़ा लुकआउट था लोगों का El Salvador तक पहुंचने का। तो ये जो रूट बताया, इंडिया से थाईलैंड, थाईलैंड से Vietnam, Saudi Arabia, Oman, Madagascar, South Africa, Ghana, Suriname और आपका फाइनल डेस्टिनेशन जो है El Salvador. यहाँ पहुंच जाओगे। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि सूरीनाम नहीं जाना, तो आप यहाँ कैंसिल भी कर सकते हो। घाना से डायरेक्ट फ्लाइटें चलती हैं और आप El Salvador जा सकते हो। घाना इमिग्रेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जितने भी मैंने कंट्रीज बताई हैं इनमें किसी में भी कहीं भी इमिग्रेशन प्रॉब्लम नहीं है, ना बोर्डिंग की कोई समस्या है किसी प्रकार की, वो सारी चीज़ें हम करवा के देंगे आपको, कहीं भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इसके अंदर आप सिंगल ट्रेवलर हो तो भी इश्यू नहीं है, आप फैमिली वाले हो तो भी इश्यू नहीं है, अगर आप ग्रुप में जा रहे हो तो भी आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। सबसे अच्छी बात इसकी टिकटिंग की कॉस्टिंग जो है एक बहुत ही अच्छी रेट है, कॉस्ट है, अच्छी खासी कॉस्ट पड़ेगी इसके अंदर आपको टिकटिंग के अंदर। लेकिन जो टिकट आप अभी छः सात लाख रुपए में El Salvador की बनवा रहे हो उसी रेट के अंदर जो है ये आपकी टिकट आ जाएगी, तो आपको ज़्यादा दिक्कत आने वाली प्राइस में आप अभी El Salvador जा रहे हो, जैसे छः सात लाख रुपए की अभी राउंड ट्रिप टिकट पड़ रही है, और फिर भी वहाँ पे अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि वहाँ पे जिन लोगों के पास Travel History नहीं है, कितनी भी वहाँ पे कोई सेटिंग कर कर ले, कुछ भी कर ले, जिनका एक या दो कंट्री का ट्रेवल है, जैसे दुबई का है या फिर बाकू, और वहाँ से वो पोर्ट ऑफ स्पेन से जा रहा है, तो उनको वो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट डिपोर्ट कर रहे हैं। तो आप अगर आप अपना पैसा लगा के जा रहे हो, आप अपना पैसा बर्बाद नहीं करना चाहते हो, तो ये जो मैंने आपको रूट बताया है ये सबसे बेस्ट है। इसमें आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप डेफिनेटली Surya tourism tips पे कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो के स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर है। इसमें आपको सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि आप कहीं भी डिपोर्ट वाली समस्या नहीं है। दूसरा, इसके अंदर आपको ट्रांजिट वीजा या फिर एयरपोर्ट पर रुकने की जरूरत नहीं है, आप आराम से कंट्री रुकते हुए। लेकिन ये जो लोग जल्दबाजी करते नहीं, मुझे दो दिन में जाना है, पाँच दिन में जाना है, ये उन लोगों के लिए नहीं है। इसमें आपको ऑलमोस्ट जो है बीस से पच्चीस दिन आपको टोटल इसके अंदर लग जाएंगे, क्योंकि हर एक कंट्री में आपको कम से कम दो नाइट्स की स्टे जो है करनी ही करनी है। तो उसके बाद आपका ट्रेवलिंग है, ये सब करा के आपको बीस से पच्चीस दिन के अंदर अंदर जो है आप El Salvador पहुंच जाओगे। ये सबसे अच्छी इसके अंदर चीज़ क्या है, लोग बाकू के अंदर बैठे हैं, ताशकंद के अंदर बैठे हैं, अल्मेटी के अंदर बैठे हैं, जिनको बैठे हुए पच्चीस पच्चीस दिन हो गए एक ही कंट्री में, ट्रेवल भी नहीं है, पैसा भी लग रहा है।
तो उन लोगों से तो अच्छा ये रूट है कि आप एक जगह भी नहीं बैठोगे, आपका ट्रेवल भी बनेगा, आपको सीखने को भी मिलेगा, प्लस आप इमिग्रेशन में भी आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल जाएंगी। एस अब जो मैं है अगला वीडियो बनाऊंगा वो बनाऊंगा कि ऐसे आठ रूट El Salvador के कौन से हैं जहां से आप जा सकते हो। ऐसे ही मज़ेदार इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए आप सूर्या टूरिज्म को टिप्स को जो है सब्सक्राइब करके रखना ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you so much. जय हिंद साथियों।